So hey everyone, this is qnirboy. आज की इस वीडियो में हम जानेंगे thapar university के बारे में। इस कॉलेज से रिलेटेड जितनी भी क्वेरीज आती है ना ज्वाइन करने से पहले, उसको आज हम क्लियर करेंगे। तो आज आप कुछ इस वीडियो में नया देख रहे होगे, राइट? अभी तक जो आप मेरे वीडियोस को देखे होगे तो आज कुछ नया होगा। क्या है? तो एक वाइट बोर्ड आप पीछे देखने को मिल रहा होगा आपको, ठीक है? तो इसके बारे में मैं आपको बताऊंगा। सबसे पहले जानते हैं कि इस वीडियो में आखिरकार होगा क्या। Thapar Institute of Engineering and Technology Patiala, इस कॉलेज के अराउंड जितनी भी क्वेरीज आती है, जैसे fees, connectivity, facilities, placement, cut off, hostel, campus, honest review आपको मिल जाएगी टोटली। एंड कंपनी कौन कौन से विजिट करती है इसके बारे में जानें। कि एक मैं बात बताना चाहूँगा कि ये जो वाइट बोर्ड है ये क्यों है, ठीक है? तो मैं एक इंग्लिश और फिजिकल एजुकेशन ये दो सब्जेक्ट लाने वाला हूँ क्लास ट्वेल्थ के लिए, क्लास इलेवेंथ के लिए भी आएगी। सबसे पहले हम क्लास ट्वेल्थ को कवर करेंगे। इसमें क्या होगा कि क्लास ट्वेल्व में जो भी इंग्लिश के जो सब्जेक्ट चैप्टर्स होते हैं, फिजिकल एजुकेशन के जो चैप्टर्स होते हैं, उसको मैं यहाँ क्लियर करूँगा। कहीं जाने की आवश्यकता नहीं है, यहाँ पे आए, समरी जाने, इसको देखें, आपकी जितनी भी कंसेप्ट होती है ना चैप्टर के अराउंड सब क्लियर हो जाएगा, ठीक है? तो इंग्लिश एंड पीएचई के लिए कहीं जाने की आवश्यकता नहीं है, ये चैनल पे आपको सब कुछ मिलेगा। एंड आपको पता है कि ये channel academy from class 11 to college and सब कुछ लाने वाला हूँ। तो सपोर्ट करें बाय सब्सक्राइबिंग माय चैनल और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, क्योंकि आने वाले जो कंटेंट होंगे प्राइवेट कॉलेजेस के बाद काफ़ी एक्साइटिंग होंगे। तो विदाउट टेकिंग फर्दर टाइम तो शुरू करें। सबसे पहले कुछ बेसिक आपको बताना चाहूँगा Thapar Institute of Engineering and Technology के बारे में। तो इसकी जो इस्टेब्लिशमेंट हुई थी वो 1956 में हुई थी। आप जब इस कॉलेज के बारे में जब सर्च करते होगे तो आपको कई नाम से ये देखने को मिलता है। तरह तरह की वेबसाइट पे आपको तरह तरह के जैसे क्या देखने को मिलता है, T I E T Patiala, T U Patiala, Thapar Institute of Engineering and Technology, ये कई नाम है इसके। thapar university भी कई लोग इसको कहते हैं। तो इस नाम से आपको कंफ्यूजन नहीं रखना है, ठीक है। सबसे पहले ये क्लियर हो गया कि नाम सब एक है, एक ही यूनिवर्सिटी को रिप्रेजेंट ये कर रहा है। और इस्टेब्लिशमेंट आपको बता दिया 1956 में हुई थी। ये एक प्राइवेट टाइप इंस्टीट्यूशन है, ठीक है। तो अब हम मूव करते हैं और जानते हैं कनेक्टिविटी के बारे में। कनेक्टिविटी में क्या कहना चाह रहा हूँ, हाउ टू रीच, ठीक है। कॉलेज बाई एयर आप एयरपोर्ट से कितनी दूर है, रेलवे स्टेशन से कितने दूर है आपकी कॉलेज, मैं ये बताना चाह रहा हूँ। तो बाई एयर आपको चंडीगढ़ इंटरनेशनल एयरपोर्ट जो कि 67 किलोमीटर दूर देखने को मिलता है। वही हम बात करें रेलवे स्टेशन की, पटियाला रेलवे स्टेशन जो कि 5 किलोमीटर दूर देखने को मिलता है। तो डिस्टेंस का उतना बड़ा इशू नहीं है, काफ़ी नज़दीक है और कई आपको गाड़ियाँ देखने को मिलेगी, तो ट्रैवल करने में कोई दिक्कत नहीं आएगी, ठीक है। बात करते हैं रैंकिंग की।
रैंकिंग की बात करें देन इंजीनियरिंग के हिसाब से N I R F twenty twenty में इसकी जो रैंकिंग दी गई थी ट्वेंटी नाइन्थ पोजीशन पे दी गई थी। खास बात यह क्या है इस कॉलेज में, क्योंकि क्यू एस वर्ल्ड रैंकिंग में इसको रैंकिंग दी गई है। ये एक यहाँ पे एज प्रोवाइड करता है इस कॉलेज को। क्यों? क्योंकि पूरे वर्ल्ड रैंकिंग में इसकी जो रैंकिंग लाई करती है वो 801 से 1000 के बीच में लाई करती है। तो आप इसे समझ सकते हो कि ये कॉलेज कितना एक्सपोजर प्रोवाइड करता है, समझ रहे हैं? ठीक है। और कैंपस की बात करें देन ये कैंपस आपको 250 एकर्स में फैली हुई मिलेगी। अब जानते हैं मोड ऑफ एडमिशन के बारे में कि यहाँ एडमिशन आपको होता कैसे है। कोरोना पेंडेमिक में इसका अलग कैटेगरी था, अलग तरीके से हुआ, लेकिन अब क्या होगा 2021 में आपको ये बताता हूँ। 70% जो सीट होती है वो जेईई मेंस के थ्रू पे एडमिशन होती है, जहाँ पे 30% जो सीट होती है वो ट्वेल्थ बोर्ड के बेसिस पे होती है। तो ट्वेल्थ बोर्ड के बेसिस पे कैसे होगी? जो आपकी ट्वेल्थ जो पीसीएम में जो आपकी जो परसेंटेज आती है ना, उसके अकॉर्डिंग आपको यहाँ पे एडमिशन मिलता है। अब बात करते हैं कोर्सेज के बारे में। इस कॉलेज के अराउंड आपको कई कोर्सेज देखने को मिलेंगे, जैसे आपको बीटेक फोर ईयर के लिए भी मिलता है, BTech plus M B A five year program भी देखने को मिलता है। ठीक है, तो हम बेसिकली अभी जानेंगे बीटेक फोर ईयर प्रोग्राम में कौन कौन से आपको कोर्सेज प्रोवाइड किए जाते हैं इस कॉलेज में। Biotechnology, biomedical engineering, chemical engineering, civil engineering, computer science and electrical and computer science engineering, computer science and engineering, electrical engineering, ECE, electronic and computer engineering, mechanical engineering and mechatronics. ये सब ब्रांचेज आपको यहाँ पे देखने को मिलते हैं। ठीक है, अब बात करते हैं कट ऑफ के बारे में। ये इंपॉर्टेंट है, इसे आप ध्यान से सुने। ठीक है, कट ऑफ क्या है यहाँ पे कि ट्वेल्थ बोर्ड में जो परसेंटेज आते हैं इसके बेसिस पे हम कट ऑफ को जानते हैं। ये इंपॉर्टेंट है, इसके बेसिस पे हम कट ऑफ को जानते हैं। तो कंप्यूटर साइंस के लिए सबसे पहले जानते हैं, देन कंप्यूटर साइंस इंजीनियरिंग के लिए आपको यहाँ पे देखने को मिलता है 97.67%। इतनी परसेंटेज आपकी आई देन इस कॉलेज में आपकी चांसेस हो जाती है एडमिशन की क्लास ट्वेल्थ बोर्ड के बेसिस पे जो 30% सीट होती है हमारी। तो फर्दर हम डिफरेंट ब्रांचेस में देखें देन बायोमेडिकल में 93%, बायोटेक्नोलॉजी में 93.67%, ये कट ऑफ गई थी पिछले साल। ठीक है, सिविल इंजीनियरिंग में 94.33%, कंप्यूटर इंजीनियरिंग में 96%, कंप्यूटर साइंस एंड इंजीनियरिंग में 97.67%, समझ रहे हैं। इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में 95.33%, ईसीई में 95.33%, इलेक्ट्रिक एंड कंप्यूटर इंजीनियरिंग में 95.67%, मैकेनिकल में 95% एंड मैकेट्रॉनिक्स में 95%। ये आपको कट ऑफ देखने को मिलता है इस कॉलेज के लिए। तो आप देख रहे हैं कि परसेंटेज जो आपकी नीड होती है इस कॉलेज में एडमिशन की वो कितनी हाई है, तो कितना लोग एक्साइटेड होते हैं ये कॉलेज जाने के लिए। ठीक है, तो ये कॉलेज उतना प्रोवाइड भी करता है आपको। अब हम बात करते हैं फीस के बारे में। तो फीस में आपको कुछ बताना चाहूँगा क्या इसमें है कुछ। देखिए, फीस का क्या है यहाँ पे फंडा, यहाँ पे जो फीस होती है ना वो दो कैटेगरी में डिवाइड होती है। कैसे, आप इसको समझें। सबसे पहले हमारा डिवाइड होता है ग्रुप ए कैटेगरी और दूसरा डिवाइड होता है group B category. Group A और ग्रुप बी क्या समझाना चाह रहा हूँ मैं, ग्रुप ए में डिफरेंट ब्रांचेज आएंगे, डिफरेंट ब्रांचेज के हिसाब से यहाँ पे फी वेरी करती है, ठीक है। तो ग्रुप ए में क्या देखने को मिलता है आप इसे देखें। ग्रुप ए के हिसाब से जो आपकी ब्रांचेज होती है वो होती है computer science, computer science engineering, computer science and business system, ठीक है, एंड कंप्यूटर इंजीनियरिंग, ये ग्रुप ए में आती है, ठीक है। और ग्रुप बी में जो आती है वो आपकी आती है इलेक्ट्रॉनिक एंड कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग, ठीक है, and electronic and computer science engineering, ये समझ गए, एंड मैकेनिकल इंजीनियरिंग, ये आती है ग्रुप बी में। तो इसकी जो फीस होगी वो अलग होगी, इसकी जो फीस होगी वो अलग होगी, ये समझ गए। अब हम फीस को जानते हैं असल में क्या है, ठीक है। तो ग्रुप ए के लिए जो फीस आपको यहाँ पे देनी पड़ती है वो है one lakh seventy seven thousand without hostel. Without hostel आपको one lakh seventy seven thousand देना होता है पर सेमेस्टर। और ये जो डाटा है ये इसकी ऑफिशियल वेबसाइट से ली गई है, तो इसमें आपको कोई जो अप्स एंड डाउन्स होती है फीस की वो आपको क्लैरिटी आ जाएगी, वो कोई दिक्कत नहीं होगी, ठीक है। अदर ब्रांचेस की बात करें देन आपको one lakh seventy two thousand rupees per semester without hostel fee देखने को मिलता है। हम बात करें हॉस्टल की देन, ठीक है, अब ये बात इंस्टीट्यूशन फी की हो गई, अब हम बात करते हैं हॉस्टल की। तो हॉस्टल में आपको कई कैटेगरी देखने को मिलते हैं, कैसे आप इसे समझें। अगर आप सिंगल रहना चाहते हैं, दो लोगों के साथ रहना चाहते हैं, तीन लोगों के साथ रहना चाहते हैं, चार लोगों के साथ रहना, आपको सब कुछ प्रोवाइड किया जाएगा। तो सिंगल कैटेगरी में अगर आप रहना चाहते हैं, नॉन एसी है, देन आपको फोर्टी टू थाउजेंड देखने को मिलता है। वहीं अगर आप टू सीटर में रहना चाहते हैं थर्टी सिक्स थाउजेंड, टू सीटर में एसी के साथ रहना चाहते हैं तो thirty seven thousand, three seater में twenty nine point seven five zero thousand rupees, three seater plus AC आपको thirty seven thousand rupees, four seater के लिए ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड रुपीज़ आपको यहाँ पे देखने को मिलता है, ठीक है। अब बात करते हैं हॉस्टल्स के बारे में, ठीक है। यहाँ का हॉस्टल कैसा है, क्या फैसिलिटीज आपको प्रोवाइड की जाती है हॉस्टल से रिलेटेड। देन आपको ये हॉस्टल में आपको सिक्सटीन हॉस्टल्स देखने को मिलते हैं टोटल ओवरऑल। और बॉयज़ की जो रेशियो है और गर्ल्स की, आप इसे समझें, टोटल बॉयज़ जो है आपको 4.5 के देखने को मिलता है। वहीं हम गर्ल्स की बात करें देन 1.9 के गर्ल्स देखने को मिलता है इस कॉलेज के अराउंड। तो ये तो रिपोर्ट के अनुसार है, ये ये मैं कंफर्म नहीं कह सकता, पर जो रिपोर्ट्स मुझे देखने को मिले रिसर्च के बाद, मुझे ये रिपोर्ट्स मिले, ठीक है।
और यहाँ पे तो आपको मैंने पहले बताया कि यहाँ डिफरेंट सीटर्स अवेलेबल है, first one seater, two seater, three seater and four seater. उसकी प्राइसेस में मैं आपको बता दिया, ठीक है। फैसिलिटीज़ की बात करें देन यहाँ पे आपको जो नॉर्मल बड़े-बड़े जो कॉलेजेज होते हैं, ठीक है, जो अवेलेबल किया जाता है स्टूडेंट्स को, वो आपको यहाँ देखने को मिलते हैं। कौन-कौन से? टीवी रूम, जिम, फिर laundry services, cooler, reader room, सब कुछ मिलता है यहाँ पे प्रोवाइड किया जाता है, एकदम बढ़िया से किया जाता है, इसमें कोई तरह की दिक्कत आपको नहीं मिलेगी। हॉस्टल काफ़ी नीट एंड क्लीन और हाइजीनिक है। फूड भी बेहतरीन है, मुझे जैसा लगा कोरा पे रिव्यू पढ़ के, ठीक है। फूड काफ़ी अच्छा है, वेजिटेरियन है एंड ब्रेकफास्ट में आपको एक ऑमलेट, पराठा ये सब देखने को मिलते हैं एंड काफ़ी नीट एंड क्लीन मुझे लगा ये, और uh, जैसा रिव्यू मैंने पढ़ा, ठीक है। अब बात करते हैं इस कॉलेज के अराउंड फैसिलिटीज़ के बारे में, ठीक है। तो आपको यहाँ कई स्पोर्ट्स देखने को मिलते हैं, ठीक है, और काफ़ी इंडोर गेम भी देखने को मिलता है, कैरम, चेस, लूडो, ये सब तो आप आराम से अंदर खेल सकते हैं, ऊनो खेल सकते हैं आप अपने दोस्तों के साथ, ठीक है। आउटडोर गेम की बात करें देन आपको volleyball, tennis court, cricket, swimming pool, football, कई कई स्पोर्ट्स फैसिलिटीज़ आपको देखने को मिलेंगे, हॉकी ग्राउंड, सब कुछ अवेलेबल है। कैंपस भी काफ़ी बड़ा है, 250 एकर्स में फैली हुई है, ठीक है। काफ़ी वेल मेंटेन कैंपस है, काफ़ी ब्यूटीफुल कैंपस है थापर की, ठीक है। ऑडिटोरियम काफ़ी बड़ी है, काफ़ी सुंदर है। लाइब्रेरी यहाँ की काफ़ी बड़ी है, डिजिटल लाइब्रेरी देखने को मिलेगा आपको, और बहुत बुक्स हैं यहाँ पे, तो पढ़ते रहिए, समझ रहे हैं। अब बात करते हैं PLACEMENTS के बारे में। PLACEMENTS यहाँ पे कैसे है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको प्लेसमेंट का जो रिकॉर्ड है काफ़ी बढ़िया कह सकते हैं, काफ़ी अच्छी अच्छी कंपनीज यहाँ पे विजिट करती है और स्टूडेंट्स को ले जाती है। तो इसका जो प्लेसमेंट रिकॉर्ड है वह काफ़ी ग्रेट है, ठीक है। तो कौन-कौन सी कंपनी जो यहाँ पे रेगुलर आती है वो कह सकते हैं माइक्रोसॉफ्ट, अमेजन, डीशॉ, टाटा मोटर्स, जोमैटो, ये सब कंपनीज यहाँ पे विजिट करती है, ये तो कंफर्म है, ठीक है। और भी जो कंपनी की जो लिस्ट है वो आपको कंप्यूटर स्क्रीन पे देखने को मिल जाएगा। और हाईएस्ट पैकेज की बात करें देन 43 लाख, एवरेज प्लेसमेंट की बात करें देन 7 लाख आपको देखने को मिलती है। वहीं कंप्यूटर साइंस की बात करें देन 8.5 आपको यहाँ पे देखने को मिलता है। तो जो भी प्लेसमेंट की स्टैटिस्टिक्स है ओवरऑल अभी तक की 2019 में, 2020 में, उसको देखने के लिए चलिए कंप्यूटर स्क्रीन पे देखते हैं।
नोटेबल एलुमनाई के बारे में जानने के लिए चलिए कंप्यूटर स्क्रीन पे देखते हैं। वेट वेट वेट, कहीं जाने की आवश्यकता नहीं है, थोड़ा सा समय लूँगा और, और कुछ मैं बताना चाहूँगा अभी, ठीक है। तो मैं ये क्या बोलना चाह रहा था कि हमारा चैनल जो है लेटेस्ट अभी जो प्रोजेक्ट्स लाने वाला है उसके बारे में थोड़ा बताना चाहूँगा, जस्ट वन मिनट, ठीक है। तो सबसे पहले मैं आपको क्या बताऊँ कि हमारा जो चैनल है अभी एक प्रोजेक्ट पे काम करेगा, वो है इंग्लिश। तो क्लास ट्वेल्व से रिलेटेड जितने भी चैप्टर्स आती है, चाहे वो पोएट के फॉर्म में, विस्टास, फ्लेमिंगो, नोवेल, जो भी है, सब कुछ क्लियर होगा, ठीक है। फुल हिंदी समरी होगी, काफ़ी वेल उसको प्रेजेंट किया जाएगा, एनिमेशन के साथ भी रहेगा, तो चीज़ें विजुअलाइज आप अच्छे से कर पाओगे। दस मिनट का वीडियो होगा, उसे आराम से आप सुने देखें। वीडियो के बाद आपको एक बार रीडिंग करनी है, चैप्टर फिनिश, समझ रहे हैं? ये इंग्लिश की बात हुई। सेकंड क्या है, फिजिकल एजुकेशन। फिजिकल एजुकेशन में क्या है, मैंने खुद 99 लाई थी और ज़्यादा मैंने कुछ टाइम टेकिंग नहीं था। मेरा पेपर था 10 दिन के बाद, देन मैंने एक बुक ली थी, उसके बाद मैंने कैसे उसको तैयारी की, कैसे पढ़ा, वो सब कुछ आपको बताऊंगा। एंड, एंड ये दो चैप्टर के लिए, दो सब्जेक्ट्स के लिए कहीं आप जाने की आवश्यकता नहीं है, इस चैनल पे मिलेगा। और भी कई सब्जेक्ट्स लाऊंगा धीरे धीरे। मैं खुद अभी पढ़ाई कर रहा हूँ और पढ़ाई के साथ साथ, अ, ये सब काम कर रहा हूँ। देन थोड़ा सा तो टाइम लगेगा, आपका सपोर्ट भी चाहिए, मेहनत कर रहा हूँ। देन, अ, धीरे धीरे हम सब कुछ, अ, ले आएंगे इस चैनल पे, ठीक है। देन आपका सपोर्ट ज़रूर चाहिए मुझे। एंड, अ, ये दो सब्जेक्ट्स आपकी क्लियर हो जाएगी, इसमें कोई डाउट नहीं है। एंड, uh, तब तक के लिए इस कॉलेज से रिलेटेड आपकी जो भी क्वेरी है, हो सकता है कि मैंने ट्राई की अपनी बेस्ट ये क्लियर कर दूं, और आपको कोई भी डाउट हो रही है तो हमारे Instagram पे आप फॉलो करें, और Instagram की जो हमारी पेज की लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन पर मिल जाएगी। और मैं बता देता हूँ, qnirboy, देख रहे हैं qnirboy। और थोड़ा सा एक क्या है, एक नोटिफिकेशन और कि मैं एक चैनल और क्रिएट किया हूँ, qnirboyshow। इस शो में क्या होगा कि आपकी जो फ्री टाइम होती है ना, खाली समय, उसको मैं प्रोडक्टिव बनाऊंगा। कैसे बनाऊंगा, हमारी जो कंटेंट होगी वो अमेजिंग होगी। अभी तो कंटेंट की लिस्ट अभी प्रिपेयर की जा रही है, कौन-कौन सी कंटेंट आएगी उस पर भी काम कर रहा हूँ। तो धीरे धीरे स्लोली स्लोली हम अचीव कर लेंगे। तो दोस्तों आपसे बस एक ही रिक्वेस्ट रहेगा कि आप हमारे चैनल को सपोर्ट करें, दोस्तों के साथ शेयर करें, सब्सक्राइब करें, ठीक है। इट्स रियली मोटिवेट मी कि मैं वीडियोस डालता रहूँ, क्योंकि बहुत ही हार्डवर्क लगता है किसी एक वीडियो को प्रिपेयर करने के लिए। तब तक के लिए दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियोज़ में। Thank you so much for watching this video.